सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश यानी Atal Bihari Vajpayee medical university BSc nursing प्रवेश परीक्षा फॉर्म जो 2024 का है, उसका अब अंतिम समय लगभग आ चुका है क्योंकि उसकी परीक्षा काफ़ी नज़दीक है, 10 दिन करीब करीब बचे हुए हैं। तो इन 10 दिनों में 10 चीज़ों पर आपको प्रहार कर दीजिए, मार्क्स आपके बिल्कुल सटीक आएंगे, आपको जितने चाहिए लगभग उतने आएंगे। तो उन 10 चीज़ों को आप परफेक्टली ध्यान दीजिए 10 दिन में 10 चीज़ों पर। तो आइए देखते हैं कि एक चीज़ को समझते हैं। देखिए यहाँ पर बात करेंगे last minute preparation tips for the BSc nursing entrance exam. तो यहाँ पर आप सारी चीज़ों को लास्ट मिनट में प्रिपरेशन कैसे की जाती है, क्या-क्या चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है, आइए उन सभी चीज़ों पर बात करते हैं एक एक करके। यहाँ top 10 preparation tips for BSc nursing entrance exam 2024 पर हम बात करने वाले हैं, यानी जो टॉप 10 प्रिपरेशन टिप्स हैं उन्हीं पर हम बात करेंगे। 10 दिन आपके एग्ज़ाम के बाकी हैं, उसी को लेकर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं। देखिए पहला जो टॉपिक, पहला जो है आपको टिप्स है वो focus on key topics and subjects. जो आपके की पॉइंट्स हैं, की टॉपिक्स जो आपने नोट्स में बनाए हैं, जो चीज़ें बनाई हैं, उनको priority your revision by focusing on the core subject. जो आपके कोर सब्जेक्ट्स हैं जो रिवीजन के टाइम में उनको फोकस करिए, टॉपिक्स पर करिए। और यहाँ पर जो है commonly tested in BSc nursing exams, allocated more times to revise subject like biology, chemistry, physics. तो इस तरीके की चीज़ों पर आप यहाँ पर फोकस कर सकते हैं। तो जो करिकुलम दिया गया है उस करिकुलम के आधार पर आप चीज़ों को करिए। फिर प्रैक्टिस टाइम मैनेजमेंट करिए, स्टडीज़ करिए। तो यहाँ पर जो आपका जो time to refine your time management है उसको अपनी स्किल के अनुसार जो है चीज़ों को देखिए। Taking time practices test and mock exams जो होते हैं, मॉक टेस्ट पेपर्स होते हैं, उनको आप जो है करिए। आपका जैसा, आपकी जैसी स्किल है उसके हिसाब से आप उस पर टाइम दीजिए। और जो है much time on any one questions and ensure that you are cover all sections of the exams. तो ये अवॉइड करना है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा समय एक क्वेश्चन को ना दें और जो है टाइम मैनेजमेंट जो स्ट्रेटजी है उसे अपनाएं और अपनी स्किल को ज़रूर ध्यान में रखें। Revive important formula and diagrams, जो डायग्राम के माध्यम से, फार्मूला के माध्यम से हैं, उनको आप रिवाइज कर लीजिए। I spend some time revising important formulas हैं, इक्वेशंस हैं, डायग्राम हैं, सब्जेक्ट्स हैं, इन जो सब्जेक्ट्स में आपके जैसे physics, chemistry and visual arts में हैं, तो उनको आप रिवाइज करिए, क्विकली, अ, रिवाइज कर लीजिए और रिकॉल करिए उन्हें प्रॉपर वे में, जिससे आप, क्योंकि रिवीजन का वक्त है, आपके 10 दिन आपको करीब करीब बचे हुए हैं, रोज़ एक ना एक दिन कम हो जाना है उसमें। Maintain a Calm and confident mindset जो आपको सबसे इम्पोर्टेंट है, ये हम फोर्थ पॉइंट की बात कर रहे हैं। तो ये आप जो है आपको जो है सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंट रहना है और hard work and effort you have put into the study for the exam. तो ये चीज़ें जो है आपको अपना कॉन्फिडेंस बना के रखना है और स्ट्रेस को अवॉइड करना है और बूस्ट योर कॉन्फिडेंस। तो आप जो है रिलैक्सेशन टेक्निक्स को यूज़ करिए, तो पॉजिटिव रहिए और बूस्ट अपने कॉन्फिडेंस को ज़रूर रखिए, जिससे कॉन्फिडेंस लूज़ ना होने पाए और आप आसानी से काफ़ी चीज़ें हर हल कर पाएंगे। Solve BSc nursing in exam previous year question paper. अगर आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स मिल जा रहे हैं तो उन्हें सॉल्व ज़रूर कर लीजिए, जिससे आप आसानी से अपने आप को देख पाएंगे कि कितने पाने में आप यहाँ पर हैं और जो है क्या है क्वेश्चन पैटर्न है, exam pattern, question type and difficulty level क्या है उसका, अलाउइंग द बेटर प्रिपेयर, जो क्वेश्चंस आपको नहीं समझ में आ रहा है उस पर आप कैसे अपनी स्ट्रेटजी को बदल कर उस पर कैसे कॉन्फिडेंट हो सकते हैं, ये भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर एडिशनली चीज़ों को आप देख सकते हैं, जो वीक एरियाज़ हैं वो आपके नोटिस हो जाएंगे, आप उन्हें नोटिस कर पाएंगे। जो वीक एरियाज़ होंगे उस पर भी थोड़ा सा वर्क कर पाएंगे। यूटिलाइज इफेक्टिव रिवीजन टेक्निक्स आप अपना सकते हैं, जो भी आपकी स्किल के अकॉर्डिंग हो उन्हें आप देख सकते हैं। और डिवाइस एंड फ्लैश कार्ड्स हैं, तो इस तरीके की चीज़ों को आप अवॉइड करके breaking down and complex informations into smaller and more manageable chunks and इस तरीके की जो है ईजियर आप कर सकते हैं, रिमेंबर उन्हें रखें। और ये सब आप अपनी स्किल के अकॉर्डिंग या अपने फ्रेंड्स का जो जो सर्किल आपने बना रखा है उसमें स्टडीज़ बना लीजिए, स्टडीज़ कैसे आप टेक्निक्स का इस्तेमाल कर पाएंगे। तो जितनी इफेक्टिव आपका फ्रेंड कितनी इफेक्टिव तरीके से जो है उसे याद कर पा रहा है डायग्राम के माध्यम से या कोई फ्लो चार्ट के माध्यम से, उनको जो है आप रखिए, क्योंकि डाटा काफ़ी ज़्यादा ऐसा होता है ना जो आपको रटना होता है, तो उस इम्पैक्ट को आप कैसे अपने अंदर इम्पैक्ट कर सकते हैं, उसको कैसे आप बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन कर सकते हैं, लंबे समय तक याद कर सकते हैं। तो वो जो है फ्लो चार्ट हो या आपका डायग्राम सिस्टम हो या कोई और तरीका जो आपके फ्रेंड्स ने आपने जो ईजाद किया, तो उस पर आप अपनी स्किल के अकॉर्डिंग आप फोकस करिए। Priorities physical and mental wellbeing, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। सातवां पॉइंट, आपको अपनी केयर करनी होती है, चाहे वो फिजिकल हो चाहे मेंटल हो, क्योंकि इस समय आपको बीमार नहीं होना है। आपको एकदम आपका जो है यहाँ पर जो है ईट टू बैलेंस डाइट आपको रखना है, हाइड्रेटेड रहना है और get penalty and restful sleep लेनी है। आपको प्रॉपर वे में आपको करना है जिससे आपको किसी भी प्रकार का मेंटल स्ट्रेस ना होने पाए और आप परफेक्टली फिट रहें, जिससे आप काफ़ी ज़्यादा जो है अपना बेस्ट दे पाएंगे एग्ज़ाम हॉल में। अब यहाँ पर दो और बचते हैं, stay updated with the exam details. जो एग्ज़ाम डिटेल्स आती जाएँ उनको टाइम टू टाइम आप रखिए। Double check important exam details such as the date, time and venue जो है आपको याद रखना है। लास्ट मिनट कन्फ्यूजन और ट्रेवल प्लान जो है your travel routes in advance and make sure to arrive at the exam centre with penalty of the time and spare. तो आपको समय से एग्जाम सेंटर्स पर पहुंचना है। जो जो चीज़ें आपको ले जानी है उन्हें प्रॉपर वे में याद कर लेना, उसको प्रॉपर वे में पहले ही एक दिन पहले ही रख लेना है, जिससे सिर्फ आपको बैग उठाना पड़े और चल देना हो। और उसमें ऐसा कुछ ना रखें, मतलब ऐसा कुछ ना हो कि आपको लास्ट टाइम पे रखना पड़े और आप भूल जाएं जल्दबाजी में। और एग्ज़ाम सेंटर भी, भी पहले पहुँचें, जिससे जो आपका मेंटल स्ट्रेस होगा वो कम होगा। ये चीज़ें। और सबसे जो इम्पोर्टेंट है इन 10 पॉइंट्स में जो बेस्ट जो है वो आपको यहाँ पर देखना है, believe in yourself and your preparations. आपको सबसे, मुझे जो इन 10 पॉइंट्स में लगता है वो सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस आपको बनाता है ये टेंथ पॉइंट। यानी आपको अपने ऊपर भरोसा रखना है, आपको अपनी पढ़ाई के ऊपर भरोसा रखना है, आपने कैसे प्रिपरेशन की है उस पर भरोसा रखना है। तो ये lastly believe in yourself and your ability to success in the BSc nursing entrance exam. Visuals yourself performing well on the exam and trust in hard work and preparation you have put in self confidence. तो ये आपको अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस बना कर रखना है, आप पॉजिटिव एटीट्यूड्स रखने हैं, perform to the best of your ability. तो तभी आप जो है चीज़ों को ट्रैक करके अपने कॉन्फिडेंस के साथ बेहतर रिजल्ट दे पाएंगे। तो उम्मीद करते हैं 10 पॉइंट्स हैं, 10 पॉइंट्स में सबसे बेहतरीन जो है टेंथ पॉइंट है। आप इसे अपना कर देखिएगा, चीज़ें रिजल्ट आपको कैसा मिलता है। ये 10 टिप्स हैं आपके लिए कि आपका एग्ज़ाम आप जो है बहुत बेहतर हो, आपका रिजल्ट बहुत बेहतर आए। आपको एडवांस में गुड लक, आप बेहतर से बेहतर परफॉर्म करें, रिजल्ट आपको अच्छा आए और आपको अच्छा कॉलेज मिले। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।